मेरे transplant को तीन महीने हो चुके हैं और ये वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ अपना मेडिकेशन रूटीन्स। मुझे एक बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगी कि जहाँ से मैंने hair transplant करवाया, स्टाफ से भेजा जाता है कि आपको ये ये मेडिकेशंस यूज़ करनी है और उसमें लिखा हुआ था one M G finasteride. I know कि मेरी जर्नी पे इसका इम्पैक्ट पड़ सकता है। हेलो गाइस, welcome back. मैं हूं अभिनव जैन और ये वीडियो कनेक्टेड है पिछली वीडियो के साथ जो हमने बात की थी शेडिंग फेज़ के ऊपर। बहुत डिटेल्ड वीडियो थी और मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया शेडिंग के साथ और आपको क्या करना चाहिए अपनी शेडिंग को कंट्रोल करने के लिए और मेक श्योर करने के लिए कि आपकी हेयर ग्रोथ hair transplant में अच्छे से हो और स्मूथली जाए। मेरे transplant को तीन महीने हो चुके हैं और ये वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ अपना मेडिकेशन रूटीन, क्या क्या चीज़ें मैं कर रहा हूँ अपने बालों को प्रोटेक्ट करने के लिए और रीग्रो करने के लिए। Plus I am also going to show you my exact result of three months journey of my hair transplant. तीन महीने का रिजल्ट बहुत ज़्यादा I would say crucial होता है बिकॉज एक फर्स्ट क्वार्टर हो चुका है आपके hair transplant को। तो क्या क्या मेडिकेशंस, क्या क्या चीज़ों का मैंने ध्यान रखा है, वो चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। सो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और अगर आपने पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं तो जाके देखिए। Hair transplant करवाने से पहले की जर्नी भी है जो मेरे हेयर की कंडीशन पहले की थी और उसके बाद हर एक स्टेप मैंने आपके साथ शेयर किया है। सो पहले बात करते हैं मेडिकेशन की। सो गाइज, मेरी मेडिकेशन जो शुरू हुई थी वो थर्टी डेज़ के बाद शुरू हुई थी। थर्टी फर्स्ट मंथ मैंने कोई भी मेडिकेशन नहीं ली थी बिकॉज मुझे मेरे क्लिनिक ने नहीं सजेस्ट किया था। उन्होंने कहा था कि थर्टी डेज़ के बाद आपका मिनॉक्सिडिल और ये सारी ट्रीटमेंट शुरू होगी, जिसके बाद उनका मुझे एक मैसेज आया था जिनमें उन्होंने मेडिकेशन मुझे दी थी। अब मैं आपको ऑनेस्ट बताने लगा हूँ इस वीडियो में कि क्या मुझे मेरे क्लिनिक ने सजेस्ट किया था, प्लस आ, क्या मेरा रिएक्शन था उसके ऊपर। सो गाइज, मुझे एक बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगी कि जहाँ से मैंने hair transplant करवाया थर्टी डेज़, नो डाउट उनका support on WhatsApp was fine, मैं क्वेश्चंस कोई भेजता था तो मुझे आंसर ज़रूर आता था, बट थर्टी डेज़ के बाद मुझे स्टाफ से भेजा जाता है कि आपको ये ये मेडिकेशंस यूज़ करनी है, एक मैसेज भेज दिया जाता है और उसमें लिखा हुआ था one M G finasteride and then उसमें एक हेयर वाइटामिन दिया था, मिनॉक्सिडिल दी थी दिन में दो टाइम लगाने के लिए, प्लस शैम्पूज दिए थे। बट मुझे एक बात अच्छी नहीं लगी कि उन्होंने मुझे वन एम जी finasteride दे दी विदाउट कंसल्टिंग विद मी। या एक finasteride से पहले ना क्लिनिक वालों को हमेशा उस पेशेंट से, पेशेंट के साथ डिस्कस करना चाहिए उस मेडिसिन के बारे में, और एक साइकोलॉजिकल एक फिट होता है एक बंदा finasteride को लेके, वो देखना चाहिए कि ये बंदा finasteride के लिए साइकोलॉजिकली फिट है, फिजिकली फिट है या नहीं है। विदाउट जजिंग दैट अगर वो क्लिनिक आपको डायरेक्टली बोल रहा है कि खा लो without talking to you और हैविंग अ कॉन्वर्जेशन विद यू, ये मुझे बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल बिहेवियर नहीं लगा। जिसका रिएक्शन मेरा ये था कि मैं ऑलरेडी काफ़ी finasteride के बारे में पढ़ चुका था और मुझे था कि मुझे जैसा कि मैं ओवर थिंकर हूँ और जो मुझे ओवर थिंकिंग के सिम्टम्स रह चुके हैं पहले, तो मुझे वो ट्रिगर नहीं करना था। So I wanted to take it slowly. I know कि मेरी जर्नी पे इसका इम्पैक्ट पड़ सकता है, बट उसी के कारण मैंने ग्राफ्ट्स आधे हेड पे, जहाँ पे मेरे ऑलमोस्ट बाल काफ़ी थिन हो चुके थे, मैंने करवा लिया था कि नए हेयर ट्रांसप्लांटेड बाल भी बच जाएं, that's enough for me. So मैंने क्लिनिक से डिस्कस किया अपना, उनसे डॉक्टर से डिस्कस किया कि क्या क्या मेंटल ब्लॉक्स हैं मेरे finasteride को लेके। जब बात हुई तो उन्होंने मुझे फिर टॉपिकल finasteride करने को, यूज़ करने को कहा। उस पर मैंने एग्री किया, मैंने कहा चलो let's see, इसको यूज़ करके देखते हैं। सो, जब आ, मेरी थर्टी डेज़ के बाद मेडिकेशन स्टार्ट हुई तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने स्टार्ट किया एक पीआरपी सेशन के साथ। थर्टी डेज़ के बाद मैंने अपना पीआरपी सेटिंग ली पहली। उसके बाद आ, मुझे ये मेडिकेशन दी गई थी minoxidil finasteride plus topical solution. ये टॉपिकल सोल्यूशंस है, ओरल और फेनेस्ट ओरल finasteride होती है और एक मार्केट में अभी ये टॉपिकल finasteride आई है, जिसका मैंने कहा चलो इससे ट्राई करते हैं, because इसको लेके मैं साइकोलॉजिकली बहुत ज़्यादा ओवर थिंक नहीं कर रहा था। I am an over thinker, तो मैंने सोचा पहले इसके साथ जाया जाता है। फिर मैंने इसके बारे में स्टडी करना भी शुरू कर दिया। तो ये मैंने शुरू की, दिन में दो बार ही लगाता हूँ, one M L one M L. इसमें पॉइंट वन परसेंट finasteride है plus five percent minoxidil solution है। उसके साथ ही मुझे ये दिया गया डैंड्रफ शैम्पू है। ये हफ्ते में तीन बारी मुझे लगाने को बोला गया, पंद्रह मिनट इसको स्कैल्प पे रखना है, उसके बाद इसको वॉश कर लेना ताकि स्कैल्प में अननेसेसरी डैंड्रफ इकट्ठा ना हो। फिर ऑल्टरनेट डेज़ पे जिस दिन मैं शैम्पू नहीं लगा रहा हूँ एंटी डैंड्रफ, उस दिन मुझे ये anti hair fall shampoo use करना है। ये भी सल्फेट और पैराबेन फ्री है और अभी तक का एक्सपीरियंस मेरा इस शैम्पू के साथ अच्छा है, काफ़ी अच्छा है। एंड I अभी तक मुझे अच्छा शैम्पू लगा, बाल क्लियर कर देता है और बहुत ज़्यादा ड्राई भी नहीं करता है। हालांकि बाल अभी छोटे हैं, इसको जज करना बहुत अर्ली है। इसके साथ मुझे दी गई है ये आ, ये हेयर सीरम इसको बोलते हैं। ये मुझे एक टाइम मिनॉक्सिडिल के आधे घंटे के बाद इसको लगाना, again one M L solution जैसे लगाया जाता मिनॉक्सिडिल वैसे ये लगाना। इसका पर्पस क्या है, इसमें भी काफ़ी अमीनो एसिड्स है, इसके बारे में मैंने काफ़ी रिसर्च की थी। ये भी आपके हेयर फॉलिकल और स्कैल्प को क्लीन रखने में काम आते हैं, हेयर ग्रोथ में काम आते हैं। बट मोर देन that इसका जो पर्पस है, जो मिनॉक्सिडिल आपके हेयर को ड्राई कर देगा, प्लस एंटी है I would say ये डैंड्रफ शैम्पू आपके स्कैल्प को बहुत ड्राई कर देता है, आपके बॉल बाल बहुत ड्राई ड्राई दिख सकते हैं। तो ये एक सोल्यूशन देता है जिससे आपके बाल थोड़े कंडीशन लगते हैं। सो उसके कारण वो आपको हैवीनेस नहीं लगती है बालों पे। सो I think ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। अगर आप मिनॉक्सिडिल यूज़ करते हैं अल्कोहल वाली, तो उसके बाद अगर आप ये लगाएं आधे घंटे के बाद, आपको स्कैल्प थोड़ा स्मूथ लगेगा अपना। बट मेरा एक्सपीरियंस आफ्टर टेन फिफ्टीन डेज़ वही हुआ, मैंने जब अपना पढ़ाई करनी शुरू की, रिसर्च करनी शुरू की, फिर मैंने ओवर थिंकिंग कर दी शुरू।
और 10 दिन के बाद मुझे ऐसा लगने लगा 15 दिन के बाद कि यार ये finasteride से मुझे हो रहे हैं side effects, ये टॉपिकल वाले से भी। Because जब मैंने पढ़ा एक्चुअली मुझे पता लगा जो ये पॉइंट वन परसेंट सोल्यूशन है जो आप दो बारी लगा लो, it is equal, equivalent to one M G of oral finasteride. ये काफ़ी लोगों को बात नहीं पता होगी, but it is guys truth. हमें जो टॉपिकल finasteride जो हमने शुरू की है, जो मार्केट में आए, वो ओरल finasteride के side effects कम करने के लिए आई थी। बट जब ओवर द टाइम आप लॉन्ग टर्म स्कैल्प पे इसको लगा रहे हैं, ये कहीं ना कहीं ब्लड वेसल्स हमारे लिवर के साथ कनेक्टेड होती हैं और ये आपके serum DHT levels, that is जो आपके डीएचटी लेवल्स ब्लड में हैं, उनको भी इफेक्ट कर सकता है as same as oral finasteride, right. So ऐसा नहीं है कि इसके side effects नहीं होते हैं, बट डेफिनेटली इसका जो स्कैल्प पे इफेक्ट है वो बहुत सॉलिड होता है और मुझे उसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा देखने को मिला। बट फिर मैंने क्लिनिक से दोबारा कंसल्ट किया, कम्युनिकेशन में कोई बैरियर आ रहा था, फिर मेरे एक ट्रस्टवर्दी डॉक्टर हैं जिनको मैं बहुत पहले से दिखा रहा हूँ, मेरे स्किन स्पेशलिस्ट हैं मेरे टाउन में ही, तो मैंने उनसे कंसल्ट किया अपना इशू कि मुझे ऐसे ऐसे थोड़ा साइड इफ़ेक्ट फील हो रहा है and I don't feel that pleasure in, uh, thinking about my sexual fantasies. मेरा माइंड ब्लॉक भी हो सकता था कम्प्लीटली, बट जब मैंने उनसे बात की तो उन्होंने यही बोला कि जो तेरा transplant हुआ अभिनव, वो काफ़ी हद तक तूने अपना हेयर थिनिंग कवर करवा ली है, तो जो तेरे नए बाल हैं, जो ये वाले तेरे बाल हैं जो नए लगे हैं, ये तो रहने ही वाले हैं और वहाँ पे अच्छा काम हुआ है, तो तेरे को घबराने की ज़रूरत नहीं है। होगा क्या, चल ना जाते हुए भी तेरे पुराने हेयर आगे जाके देख जो मिनिचराइज हो रहे हैं वो आगे जाके शेड हो सकते हैं, बट उसको भी काफ़ी टाइम है। बट तुझे इतनी हाई डोज ऑफ finasteride लेने की ज़रूरत है ही नहीं, उसका टॉपिक, उसका सेंस ही नहीं बनता, बिकॉज जो नए हेयर तूने लगवाए हैं वो डीएचटी प्रोन है, राइट। तो हमें ज़रूरत ही नहीं है कि अपने सीरम डीएचटी लेवल्स को, जो ब्लड में डीएचटी लेवल्स हैं, उतना ड्रॉप करें। तो अगर हमें लगाना भी है, सेफ साइड तेरे बालों को अच्छी लुक देनी है तो करना, तो हम इसकी डोजेज कम कर देते हैं। सो वो डॉक्टर ने जब मुझे कंसल्ट किया तो उन्होंने मेरी इसकी डोजेज कम करवा दी, बिकॉज जो मैंने भी रिसर्चेस की थी ये point one percent actually guys काफ़ी ज़्यादा अगर आप दो बारी लगा रहे हो। आइडियल जो डोज है टॉपिकल finasteride की वो point zero zero five percent होनी चाहिए एक मिनॉक्सिडिल सोल्यूशन में। तो हमने थोड़ा कट डाउन शॉर्ट करके डॉक्टर से जब बात की, डॉक्टर ने मुझे रिकमेंड किया कि मैं हफ्ते में इसको दो बार यूज़ करूं minoxidil plus finasteride topical solutions को, एंड बाकी रेगुलर डेज पे मैं मिनॉक्सिडिल यूज़ करूं अल्कोहल बेस्ड फाइव परसेंट दिन में दो बार। तो मैंने कहा हाँ ये प्रॉमिसिंग लग रहा है, बिकॉज उससे जो इफेक्ट रहेगा वो स्कैल्प तक ही रहेगा इस टॉपिकल finasteride का।
एंड ये ब्लड में सीरम डीएचटी लेवल्स को कम नहीं करेगा, जिसके कारण जिस पर्पस से मैं ये लगा रहा हूँ साइड इफेक्ट्स ना दिखें, वो पर्पस एक्चुअली मेक सेंस करेगा। तो ये हमने हफ्ते में डिसाइड किया डॉक्टर से, दो या तीन बार ही लगाएंगे, point seven five M L solution दो बार ही दिन में, एंड उसके साथ हम ये कंटिन्यू करेंगे रेगुलर यूज़ पे। उन दिनों पे नहीं लगाना जिस दिन वो लगा रहा हूँ, बिकॉज उसमें ऑलरेडी मिनॉक्सिडिल है। तो मैंने कहा ठीक है। तो उसके बाद जब मैंने ये शुरू किया ट्रीटमेंट, तो आई थिंक, uh, वो जो मेरा मेंटल बैरियर था finasteride को लेके वो भी काफ़ी हद तक कम हुआ। और जो मैंने अपने हेयर, uh, फॉलिकल्स में चेंज देखा, फॉर एग्जांपल अगर आप अभी बाल देख रहे हैं, थ्री मंथ्स की कंडीशन है, बट ये मेडिकेशन रूटीन के कारण मेरे पुराने बाल जिनका बचने का कोई स्कोप नहीं था, यहाँ से लेके यहाँ तक के बाल, क्योंकि डॉक्टर ने जब transplant किया डिफ्यूज़ हेयर पैटर्न में, उन्होंने नहीं इमेजिन किया कि यहाँ पे हेयर फॉलिकल्स है कि नहीं, उन्होंने घुसा दिए जहाँ पे वो घुस रहे थे। तो इन बालों का बचने का चांस बहुत कम होता है, जो hair transplant लैंग्वेज में बोला जाता है कि आपके साथ वाले हेयर फॉलिकल्स डैमेज हो सकते हैं, बट हमारे ये बच गए बिकॉज मेडिकेशन हमने टाइम टू टाइम लिया। सो आई थिंक, uh, uh, finasteride, अभी मैं ओरल finasteride नहीं यूज़ कर रहा हूँ, बट ये finasteride जिस तरीके से मैं अभी ले रहा हूँ दो टाइम, uh, हफ्ते में, तो आई थिंक ये काफ़ी स्मार्ट तरीका मेरे डॉक्टर ने मुझे बताया और I am pretty much happy with how things are going without, uh, logically thinking. बहुत ज़्यादा मैं अब स्ट्रेस नहीं ले रहा हूँ finasteride का, बिकॉज साइकोलॉजिकल भी कहीं ना कहीं होता है। बट आई थिंक मैं अपने केस में इस चीज़ को लेके खुश हूँ, बिकॉज अगर आप देखें अभी बालों पे कुछ नहीं लगा है, बट स्टिल मेरे बाल हाथ में नहीं आ रहे हैं, जो कि मेरे अभी ये पुराने बाल हैं ना, तो नहीं आ रहे। पहले में ऐसा केस नहीं था, पहले बाल बहुत ज़्यादा उतर रहे थे। तो आई थिंक जितनी ये डोज हमने मिनिमम रखी है वो भी हमारे लिए वही काम कर रही है जो ज़्यादा डोज भी करती। ज़्यादा डोज आपके सीरम डीएचटी लेवल्स पे ही इफेक्ट करेगी। एंड finasteride का इस गलत नहीं है मेरे हिसाब से, काफ़ी डॉक्टर्स आपको रिकमेंड ही नहीं करते हैं, वो, वो एफर्ट ही नहीं लेते हैं, वो बस पकड़ा देते हैं ये लो लगा लो। हमारे जो देश में प्रॉब्लम ये है कि डॉक्टर्स थोड़े से लेजी हैं, वो पेशेंट से ज़्यादा बात नहीं करते हैं, they are not interested in knowing the concerns of the patient. वो एक मेडिकेशन बनी हुई वो सबको एक ही, वो ही सबको दे देंगे वो, without understanding their concerns. So I was lucky enough to have a doctor जिन्होंने मेरे को एक्चुअली सुना और मेरे को एक्चुअली सोल्यूशन दिया। और मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगा आपको कि आप भी सेम प्रोसीजर फॉलो करो, बिकॉज ये मैंने अपने डॉक्टर से बहुत स्ट्रैटेजिकली डिस्कस करके किया था और, अ, ये मेरे लिए काम कर रहा है। प्लस मैं थ्री मंथ्स में दो पी आर पीज़ ले चुका हूँ, एक थर्टी डेज़ के बाद ली थी, एक मैंने सेवेंटी डेज़ के बाद ली है। इसके साथ मैं यूज़ कर रहा हूँ फॉली हेयर टैबलेट, रोज़ एक खाता हूँ मैं, और अपने बालों को प्रोटेक्टेड रखता हूँ सन से और एक्स्ट्रा यू नो, अ, धूप से, ये सारी चीज़ों का मैं थोड़ा ध्यान रखता हूँ अभी काफ़ी हद तक। और हेड वॉश की बात करूँ तो हेड वॉश मैं रोज़ करता हूँ। एंड अभी मैं ये वाला जो है एंटी हेयर, अ, डैंड्रफ शैम्पू है, हफ्ते में दो बार यूज़ करता हूँ। और ये प्रिटी मच मैं, अ, हफ्ते में आई वुड से, चार से पाँच बार यूज़ कर लेता हूँ बिकॉज़ मुझे अपना स्कैल्प क्लीन रखना है। बिकॉज़ मेरा स्कैल्प काफ़ी ग्रीसी होता है स्पेशली जब आप ये finasteride और मिनॉक्सिडिल सब लगा रहे हैं तो you know आपका काफ़ी ऑयली हो सकता है आपका स्कैल्प बिकॉज़ ज़्यादा ड्राई हो जाता है, फिर आप धोते हैं तो ऑयली हो सकता है। तो उसके कारण आई थिंक मैं वॉश कर लेता हूँ तो मेरे बाल सही रहते हैं। So that's it this is my honest medication routine let me know if you agree और अगर आपको लगता है कि हट के आपको कुछ पॉइंट ऑफ व्यू मिला है मेडिकेशंस के ऊपर, और अगर आपके कुछ फॉलो अप क्वेश्चन हैं मेडिसिन्स को लेके प्लीज़ पूछ सकते हैं। बट मैं कोई भी मेडिकेशन आपको रिकमेंड नहीं करूंगा, ये टोटली मेरा एक्सपीरियंस है। And as far three months के हिसाब से I think I am happy with my medication routine. Thank you for watching this video और अगली वीडियो में मैं आपको अपने थ्री मंथ्स का एग्जैक्ट रिजल्ट सनलाइट में जाके बाल गीले करके सारे वेज में दिखाऊंगा। बट अभी के लिए ये वीडियो अगर हेल्पफुल लगी तो इसको शेयर कीजिए किसी के साथ जो hair transplant करवाने का सोच रहे हैं, या एज सच अगर कोई भी मेडिकेशंस आपको लग रहा है गलत तरीके से यूज़ कर रहे हैं तो आप उनसे ये वीडियो शेयर कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video and keep showing the love and help our channel to grow. Thank you so much, take care.